नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवरा सिंग देश में कुरूना वाइरस का कहर जारी है तीसरी लहर की आशंका के बीच कुरूना के दैनिक मामलों में एक बार फिर से जाफा होने लगा है जिसने चिंता बढ़ा दी है केंद्रिय स्वास्त मंत्राले की ओर से शनिवार सुबह जारी ताजा आखनों के मताविक पिछले 24 घंटों में देश में कुरूना वाइरस के 46,769 नए मामले सामने आये हैं जब किस दोरान 509 मरीजों ने जानकवाई है ये लगाता तीसरा दिन है जब देश में 40,000 से ज़्यादा केस दर्श किये गए हैं इससे पहले शुक्रवार को 44,608 वर्न और गुरुवार को 40,164 मामले रिपोर्ट किये गए थे नए मामलों के बाद देश में कुरुणा वाईरस के कुल मामले बढ़कर 3,26,9,9,947 पहुच गए हैं इसमें से अब तक 4,37,370 लोगों की मौत होचकी है हाला कि राहत की बात ये है कि कुरुणा से ठीक होने वाले मरीजों की संख्यावी लगातार बढ़ रहे अब तक 3,18,52,802 मरीज कुरुणा से रिकवर होने में सफल रहे हैं पिछले 24 घंटों में 31,374 मरीजों ने कुरुणा को मात दी है नए मामलों की तुलना में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या कम होने से एक्टिव केस में बढ़ा इजाफा हुआ है पिछले 24 घंटे में करीब 15,000 एक्टिव केस बढ़े हैं देज में अब 3,69,775 सक्रिय मामले हैं जिनका इलाज जारी है देज बर में कुरुणा मामले बढ़ने का मुक्च कारण केरल है केरल में कुरुणा संकर्मन बेकाब होता दिख रहा है केरल में पिछले 3 दिन से लगा था 30,000 से ज़्यादा केस दर्ज के जार है शुक्रुबार को यहां 22,24 घंटों में 32,801 नए मामले सामने आये हैं जबकि इस दोरान 189 मरीजों की मौत हुई है केरल में 29,00,000 से ज़्यादा लोग संकर्मन की चपेट में आ चुके हैं इन में से 37,00,000 से ज़्यादा लोग रिकवर्ट होने में सफल भी रहे हैं वहीं महराष्ट में शुक्रुबार को 22,24 घंटों में 4,654 नए संकर्मितों की पुष्टी हुई है इस दोरान 170 मरीजों ने लाज के दोरान दम तोड़ा है इसी तरह से तमिलनाडू में बीते दिन 1542 नए संकर्मित दर्ज किये गए जबकि 21 मरीजों की मौत हो गई करनाटक में शुक्रुबार को 1301 नए मामले रिपोर्ट किये गए जबकि इस दोरान 17 लोगों ने जान गवा दी आंध प्रदेश में बीते दिन 1515 नए कुरुना मरीज रिपोर्ट किये गए जबकि 10 मरीजों ने दम तोड़ दिया इसके अलावा हिमाचल प्रदेश 186 और दिल्ली में शुक्रुबार को 46 नए कुरुना मरीज रिपोर्ट किये गए वहीं कुरुना की खलाब देश में ठीका करण अवियान भी जारी है शुक्रुबार को देश में रिकॉर्ट एक करोर से ज़्यादा टीके लगाए गए देश में अब तक 62 करोर से ज़्यादा बैक्सिन की डोज लगाई जा चुकी है इस ख़बर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ